दुनिया भर में अपनी महानता के लिए प्रसिद सम्राट अशोग की एक नायाब निशानी हमारे उतराखन के धरादून जिले के कालसी में स्थित है उतर भारत में केवल कालसी में ही सम्राट अशोग का शिलालेक है कालसी उतराखन के जिला धेरादून की तहसील चकराता में स्थित है ये स्थान एतिहासिक ग्रिष्टी कोंट से बहुत ही महत्वपूर्ण है यहां पर भारतीय इतिहास में प्रसिद मौरेस समराट अशोक के चतुर्दर शिलालेक एक चट्टान पर अंकित है संभवत है ये स्थान अशोक के समराज्ये की उत्री सीमा पर स्थित्ता महभारत से भी इस स्थान का संबंध रहा है आज कालसी एक परटन स्थल के रूप में विश्वप्रसिद है कालसी उत्राखन के धेरादून जिले में समूत्र स्थर से 780 मीटर की उंचाई पर स्थित है ये जगह जौन सार बावर आदिवासी शेत्र का प्रवेश दुआर भी माने जाती है जो दो नदियों यमुना नदी और टौन्स नदी के संगम पर स्थित है ये जगह विभिन प्राचीन समारकों सहासिक खेल और पिकनिक स्थलों के लिए प्रसिद है विश्व के किसी भी देश का प्राची नितिहास जानने के लिए वहाँ प्राप्त अभी लेक सबसे विश्वस निय है और महत्वपूर्ण दच्तावेश जैसे होते हैं इस दिश्टी से हमारा देश विश्व के सबसे धनी देशों में से एक है हमारे देश के प्राची नुत्कीन लेक विभिन प्रकार के हैं और विभिन स्थलों पर जिस प्रकार प्राप्त हुए हैं उनसे उन्हें समझने की सुविधा की दृष्टी से चार भागों में रखा गया है जैसे शिला लेक, स्तंब लेक, गुफा लेक, तामर पत्र के लेक आदी, ये लेक पुरे देश में हजारों की संख्या में अब तक प्राप्त हो चुके हैं और प्रिथ्वी के गर्भ में अभी और ना जाने कितने चुपे हुए हैं नमस्कार, स्वागते आप सभी का दिकांचन्नेगी शोव में जिसका उदेश है कला संस्कृती, साहित्य, शिक्षा, स्वास्त, इतिहास, परेट और क्रिशी के साथ-साथ प्रख्याच शक्सितों को आप सभी से रूबरू कराने का और आज इसी क्रम में हम आपको लेकर आए हैं धेरादून के कालसी में जहां है समराट शोख का शिलालेक जिसके माधियम से समराट शोख के आंतरिक प्रशासन का पता चलता है तथा जहां हिंसा वपाप ना करना तथा युद का त्याग और धर्म का उद्गोश और प्रज अभी प्रकृती के बीच स्थित ये शिलालेक समराट शोख के आंतरिक प्रशासन के विशे में बताता है अभी लेक के बारे में विज्टार से यदी बात करें तो आपको बता दें कि प्राचीन काल में विभिन राजा महराजा अपने राजी संबंदित कुछ महत्वपूर बातों को चिरकाल तक स्थापित करने के लिए विभिन पत्थरों पर, चटानों पर, गुफाओं पर, स्थम्बो आदी पर अपने लेक लिखवा देते थे जिनकों की अभी लेक के रूप में जाना जाता है अभी लेक के अंतरगत शिलालेक, स्थम्ब लेक, गुआ लेक आ जानते हैं चलिए आगे बढ़ते हैं और जानते हैं कुछ और कालसी में स्थित अशोक शिलालेक के बारे में भारतिये पुरा लेकों के इतिहास में से एक अशोक रॉक एजिक्ट कालसी के अतीम हित्वपूंट समारक और लोगप्री परेटक आकर्शनों में से एक है यह व यह आदेश राजा के बताए गए सुधारों और सलहा का संकलन है जिसको प्राकरिद भाशा और ब्रहमी लिपी में उत्कीन किया है इस सनरचना की उचाई 10 फुट और चोड़ाई 8 फुट है समराट अशोक भारत की महान शासक थे जिन्होंने अपनी महानता का परीचे विभिन महानकारें से दिया अशोक के विभिन अभी लेक और शिला लेक उनकी महानता का साक्षात परीचे देते हैं समराट अशोक मौर्या वंच के शासक के रूप में जाने जाते थे और उन्होंने विभिन अभी लेक विभिन शिलाओं पर स्थम्बो पर गुफाओं वाधी पर उत्कीन करवाए अशोक ने अपने धर्म प्रचार, अपने अपने उदेशे, अपने सिधानत के प्रचार प्रसार तथा जनहित के लिए किये गए कारियों को शिला लेकों वस्थम्बो पर अंकित करवाया ताकि उनके विशाल सम्राज्य की जनता उसके शासन प्रशासन से क्रिया कलापूं से अवगत होती रहे और शतापदियों बाद विश्व उनके महान सम्राज्य के बारे में अनभिग्य न रहे जिहां दर्शकों अंशोक द्वारा खुदवाई गए अनेक शिलालेखों में से अब तक 14 शिलालेख प्राप्त हो चुके हैं और ऐसा विश्वास है कि अनेक शिलालेख मानव खोजों से परे हैं यह शिला समराट के द्रिश्टीकून प्रजा के साथ नैतिक अध्यात्मिक एवं पिता जैसे संबंधों अहिंसा के लिए उनकी प्रती बधता और युद में समराट के त्याग के बारे में दर्शाता है इन कारियों के लिए अशोक ने निशेधात्मक और प्रयोगात्मक नीतियां बनाई थी ये भी इसी लेख से पता चलता है शिलालेक प्राप्थ हुए हैं वे आथ अलग अलग जगों पर मिले हैं जैसे गिरणार का शिलालेक जो गुजरात में है श्यहवाजड़ी शिलालेक जो पाकिस्तान में है मान्च सहरा शिलालेक जो पेशावर में है, सोपारा शिलालेक जो महराश्र में है, जोगण शिलालेक उडिसा, एरुगुडी शिलालेक जो आंतरप्रदेश में है वहीं बड़े ही गौर्व की बात है कि कालसी का शिलालेक काफी प्रसिद है जो हमारे उत्राखन के धेरादूर में इस दित है आपको बता दें दर्शकों कि इसकी लिपी भ्रामी है तता भाशा प्राकृत है इस जगे के इतिहास की यदी बात करें तो महाभारत काल में कालसी का शासक राजा विराट था और उसकी राजधानी विराट नगर थी अग्यातवास के समय पांडव रूप बदल कर राजा विराट के यहां ही रहे थे यमुना नदी के किनारे कलसी में अशोक के शिलालेक प्राप्त होने से इस बात की पुष्टी होती है कि यह शेत्र कभी काफी संपन रहा होगा सात्री सदी में इस शेत्र को सुधनगर के रूप में प्रसिध चीनी यात्री हुएंसांग ने भी देखा था यह सुधनगर ही बाद में कालसी के नाम से पहचाना जाने लगा लगबक आठ सो वर्ष पहले दून शेत्र में बंजारे जाती के लोग आकर बस गए थे तब से यह शेत्र गड़वाल के राजा को कर देने लगा प्राचीन समय के सबसे प्राचीन वंज मौर्या वंज के तीसरे राज अशोक मौर्या विश्व प्रसित और सबसे शक्तिशाली राजाओं में से एक थे समराट मौर्या ने 279 से 232 इस्वी पूर्वितक्षासन किया मौर्या वंज का यह राजा ही एक ऐसा राजा था जिन्होंने अखंड भारत पर राज किया था समराट शोक एक महान राजा होने के साथ ही धार्मिक सहिश्णू भी थे वे बौद धर्म के अनुयाई थे दर्शको वास्तव में अभी तक प्राप्त अभी लेखों में समराट शोक के अभी लेख हमारी प्राचीन सभेता संस्कृती के सुनहरे दस्तावेज हैं ये राष्टे की ऐसे अमूल निदी हैं जिनकी तुलना किसी से नहीं की जा सकती समराट शोक ने अपने संपूर्ण शासनकाल में शिलाओं और स्तंभो पर लेख गुदवाए और लिखवाए ये लेख राजाओं की अग्याओं और शासन की ओर से जारी वक्तव्य के रूप में जाने जाते हैं ये अभी लेख भारत के महान समराट शोक के जीवन के बारे में उनके धर्म के प्रती विचारधाराओं के बारे में तथा ततकालीन भारत वर्ष के सुन्ने मितिहास को जानने में हमारे ही नहीं सारे विश्व की सहायता करते हैं दर्शकों अशोक के शिलालेक देखा जाए तो वास्तव में मौर्यकाल का एतिहासिक दस्तावेज है सच तो ये है कि अशोक के संबंध में जानकारी प्राप्त करने का सबसे महत्वपून आधार देश भर में पाए जाने वाले उनके ही विभिन अभी लेक है माना जाता है कि कलिंग के युद की घटना के बाद संब्राट शोक ने बौध धर्म को अपना लिया और इस धर्म के अनुयाई बन गए अपने राचिम में इस धर्म का प्रचार किया और लोगों को जीव और मानव के प्रती दयाभाव रखने का संदेश दिया भारत के महान शासक संब्राट शोक मौर्या ने अपने जीवन में कई निर्मानकारे करवाए थे संब्राट शोक ने अपने जीवन में कई शिलालेक भी खुदवाए जिने इतिहास में संब्राट शोक के शिलालेकों के नाम से जाना जाता है मौर्यवंच की पूरी जानकारी उनके द्वारा स्थापित इन ही मौर्यवंच के शिलालेखों में साफ चलकती है दश्यकों प्राप्थ हुए 14 शिलालेखों में से एक विशाल शिलालेख प्राप्थ हुआ था देहरा दून से 57 किलो मीटर दूर कालसी नामक स्थान के समीब यानि इस स्थान में जहां पे हम खड़े हैं सनद 1770 में फॉरस के करमचारीयों को सर्व प्रत्थम इसका पता चला तब ये चारो ओर से मिट्टी से दबी हुई चट्टान मातर दिखाई पड़ रहा था दर्शकों इसके ही नहीं वरन कालसी के आसपास चारो ओर तब भयंकर घना जंगल था जिसमें खूंखार जंगली जानवर विचरिंकिया करते थे वैसे तो अशुक के शिलालेख हिमाले से लेकर काठियावार मैसूर उडिसा तक प्राप्थ होए हैं अशुक के राजदिलक के चौधवें वर्ष और इसास से धाइस सो वर्दाग पूर्व कालसी के शिलालेख में अंकित है इन अभी लेखों से अशुक के बारे में ज्यात होता है दर्शकों कि उनके समराजी की सीमाई कितनी विस्सित थी क्योंकि एकान्त में सुनसान इलाकों, तीर्थ स्थानों या उनके बत के समीब ये शिलालेख पाए गए हैं आपको बता दें दर्शकों कि कालसी में ये शिलालेख प्राप्त हुआ उस समय ये पूरी तरह मिट्टी से धका हुआ था सफाई के बाद सापत्य कला की इस बेजोड वस्तु को देख सभी चकित रहे गए पूरी दर्शन नमस्कार मेरा नाम पंकर सेम्वाल है मैं पेसे से अधी वक्ता हूँ मैं यहां अशोक शीला गूमने आया था मुझे जहां तक जानकारी है समराट अशोक महान ने बहुत धर्म के परचार के लिए जगे-जगे अशोक शीला इस्तापित करवाई उन्होंने कलिंग यूद जीतने के पश्यात अपने धर्म के परचार के लिए जगे-जगे अश इसको खुजने में बहुत महतोपुन योगदान दिया और 1974 में ब्रम लिपी और प्राकृत भाषा का में पढ़ने का अंगरेज अफसर हुए थे उनने पहली बार इसको पढ़ा था 1912 में इसके उपर डोम बनाया गया था तब से ये सरकार के अधीन इसके देखरेक अच्छी तरह से हो रही है और इस अशोक शीला का हमारे जौनसार बावर के छितर में होने से देश विदेश में भी हम लोगों का एक परचार परशार हो रहा है धन्यवाद समराद अशोक ने अपनी 14 राजाग्याओं को इस शीलालेक पर उद्खीन करवाया जिसे जौन फॉरेस द्वारा सन 1860 में प्रकाश में लाया गया इस अभी लेक की भाशा प्राकरेत तधा लिपी ब्रामी है ये अभी लेक बहुत धर्म के मुख्य सिर्धानतों का संग्रह है जिसमें अहिंसा पर सबसे अधिक बल दिया गया है दर्शकों प्रारंब में स्थानिय निवासियों ने इस शिला लेक में हाथी का चितर खुदा देखकर इसे चितर शिला के नाम से पुकारा जो आज भी बोलचाल की भाशा में यहां काफी प्रचलित है हाथी के चितर के नीचे गजट में अर्थाद गजाधीश लिखा हुआ है और इस शिला लेक के लेक का अधिकांच भाग प्रस्तर के दक्षिन के कक्ष में मिलता है संपूर्ण लेक के लिए स्थान कम पड़ा होगा तब शिला के पश्चिम कक्ष में लेक पूरा किया गया आपको बता दे दर्शकों की इस शिला में ब्रहम लिपी का प्रयोग किया गया है जो इसकी प्राकृत भाषा का ही रूप है जो संस्कृत पाली सहित्तिक गरंतों की भाषा से सामन जस्से रखती है अधिकान शब्द जो कही नहीं दिखाई पड़ते हैं इस और इन जैसे शिला लेखों में देखने को मिलते हैं ब्रहम लिपी बाइस से दाइं चलती है जो दूसरे अन्य लिप्पियों की जर्मदातरी कही जाती है दर्शको समराट इशोक ने इस राजा ग्या में नैतिक तथा मानवे सिध्धानतों का वन्नन किया है यथा जीवहत्यानिशेद जन साधारन के लिए चिकित साव्यवस्था कुए खुदवाने, वरिक्षलगवाने, धर्म प्रचार करने, माता-पिता तथा गुरु का सम्मान करने, सहन शीलता तथा दयालूता आधिश्रेश्ट मूलेों का प्रचार करने का संदेश दिया है लेक के अन्त में पाँच यवन राजाओं का भी वन्नन किया गया है ट्रपी में होता रहा है। देश के पुन्ह निर्मान के आदेश, धर्म महत्माओं की नियुक्ति का आदेश, जनहित में कारे करने का आदेश, विशे भोग विनोध पर प्रतिबंद के आदेश, अहिंसक और पवित्र कारियों को प्रोच साहन, धार्मिक प्रचार विचारों की विवेचना के आदेश, संसारिक यश व्यभव का विरोध कर धर्म प्रचार यश की महिता पड़ जोर धर्म प्रचार को ही धर्मदान मानना सहिशुता की शिक्षा आदिके आदेश यहां साफ साफ दिखाई देते हैं समराट अशोक के सबसे पहले शिलालेक की अदिबात करें तो यह लेक गिरनार संसकरन भी कहलाया जाता है इसमें पशुबली की निंदा की गई और उन्हें निशेद किया गया है ऐसे समाज जिनमें पशुवद होता हो पर भी प्रतिबंद लगाया गया है इसमें अशोक ने कहा कि अभी राजकिये पक्षाला में एक हिरन वदो मोर मारे जाते हैं भविश्य में ये भी समाप्त कर दिया जाएगा समराट अशोग के दूसरे शिलालेख में कहा गया है मैंने अपने सिमाद शक्तियों वपडोसी राज्यों में भी मानव वपुशुचिकित्सा का प्रबंद किया है वहीं तीसरे शिलालेख में वणने थे रजुक युक्त वप्रादेशिक का उल्लेख राज्किये के बारवे वर्ष अतिकारियों को ये आदेश दिया कि वे हर पांच वर्ष बाद दौरे पर जाएं इसमें कुछ धार्मिक नियों का भी उल्लेख है इसमें ये भी कहा गया है कि धर्मानुशासन ही अच्छा काम है जिसके लिए मनुश्य को शीलवान होना आवशक है बही पांच वे शिलारलेख में धर्म महामात्रों की नियुक्ती की जानकारी मिलती है अशोक कहता है मैंने राज्याभिशेक के तेरवे वर्ष धर्म महामात्रों की नियुक्ती की छटा शिलालेख कहता है आत्म नियंत्रन की शिक्षा के बारे में जी हां इसमें अशोक अपने प्रती वेदकों को आदेश देते हैं कि मैं जहां भी रहूं मुझे प्रजा के विशे में सूचना दें सर्व लोक हित से बढ़ कर कोई काम नहीं साथमा शिलाले कहता है तीर्थ यात्राओं का वन्नन जी हां सब जगे सब संप्रदाई के मनुष्य निवास करें क्योंकि वे सब सईयम वा आत्म शुद्धी चाते हैं आठमा शिलाले कहता है अशोक की धम यात्राओं का वन्नन जी हां उन्होंने राजा विशेक के दस्वें वर्ष धम यात्राएं शुरू की और सब से पहले बोध गया की यात्रा की अशोक ने कूल 256 राते अपनी धम यात्रा में बिताई वही नौवे शिलालेक में सम्राट अशोक ने सच्छी भेंट और सच्चे शिष्टाचार का वन्नन किया है इसमें धम मंगल को सर्वश्रेश्ट खोशित किया है दासों और सेवकों से शिष्ट वहवार करें तथा श्रमणों, गुरुचनों और ब्रहमणों का सम्मान करें तथा धम नीती की शेष्टा पर विचार किया गया है ग्यारवे शिलालेक में धम की विवस्था की गई तथा धमदान को सर्वश्रेश्ट बताया गया है वही बारवे शिलालेक में स्त्री महामात्रों और वरज भूमिकों की नियुपती का उलेक किया गया है इसमें अशो अशोक के हिदे परिवर्तन का वर्णन किया गया है इसमें धम विजय को सर्वश्रेश्ट बताया गया है इसी में पडोसी राजाओं का भी जिक्र किया गया है चौद्वें शिलालेक में अशोक ने जंदा को धर्मिक जीविन व्यत्तीत करने का संदेश दिया है उन्होंने ल अस्तव में एतिहासिक द्रिष्टी से इस शिलालेक से अशोक के समराज्य के बारे में विस्तृत जानकारी मिलती हैं। अशोक शिलालेक कालसी धेरादून में कई परटक रोजाना आते हैं। हमारे थियास का चीज़ देखने को मिलता हैं। और हमारे देश में से बहुत से जगह हैं। जहां कि हम लोगों को पुराने पुराने चीज़ देखने को मिलते हैं। इसलिए गुमने आया हैं देरादून से आया है। जहां कि अच्छा लगादून से अच्छा लगादून से जगह हैं। मौरे समराट शोख के शिलालिक भद्य, असंबद और पुनारवर्ती से पून हैं। और शिष्टाचार में बहुत बड़े हैं। अशोख के आदर्श भी उनकी महनता का कारण थे। वे एक महान विजेता थे और कलिंग यूद में उन्होंने ये सिद कर दिखाया। समराट शोख वीर सहसी और यूद कुशल व्यक्ती थे। समराट शोख के प्रतियक विचार और आचरण में, राजे की नीतियों में, देश-विदेश में भेजे अनुदानों में, और शिला लेखों के प्रतियक पंक्ती, और उनके अर्थ और भावना में, मानफता एवं प्राणी मात्र काहित सर्वोपरी था। समराट शोख स्वयम, उनके अधिकारी, नियाए, राजे का धन, सेना, आदिस सभी, इनी मानफता के प्रति समर्पित थे। दर्शकों अशोख के शिला लेख की सुन्दरता देखने योग्य है। कांसे की तरह चमक्ती शिला बर्बस परिटकों का ध्याना कर्शित करती है। शिला पर खुदा हाधी का छिन, चित्रकला और बनाने वाले हाथों की कुशलता को व्यक्त करता है। निसंदे कालसी में प्राप्त शिला लेख ने कालसी को देश के ही नहीं विश्व के शिला लेख और स्थापत्य कला के संसार में गौरफ पूर्ण स्थान दिलाया है तो दर्शको हमें उम्मीद है कि आपको देकंचनेगी शो का ये एपिसोड भी बेहत पसंद आया होगा और इसी उम्मीद के साथ कि शनिवार रात नौ बज़े दूर दर्शन उतरा खंट पर देकंचनेगी शो की टीम फिर हाजिर होगी आप मुस्कुराते रहें खुश रहें फिलहाल मुझे यानि डौक्टर कंचनेगी को दीजे इजाज़त नमस्कार